माता पिता मुजीशन तो घर में संगीत का बड़ा माहौल रहता होगा हमें तो यूट्यूब पर जाके लगाना पर चाहिए दोपहर है कुछ भीम-पलासी सुन लेते हैं सुबह है तो भेहर भी सुन लेते हैं पर आपके घर में वो सहज स्वाभाविक रूप से तो आपका जो आपके कानों में बच्पन से बड़ा नॉमली आपके कानों में पढ़ता है जैसे कहते हैं कि बिजनेस फैमिली में बच्चा जो होता है उसका बिजनेस सेंस जो है वो डिवलप होता है वो ज़रूरी नहीं कि उसको बिजनेस का प्रैक्टिस कराया जाए लेकिन उसका ब जब हमारे घर में, हमारी फैमिली बहुत, उस समय उसमें एक बड़ी खास तरह की या अलग तरह की फैमिली थी, क्योंकि in those times, it was a nuclear family. बहुत ही nuclear, modern जो आज एक concept है nuclear family का, वो उस समय में हमारे घर पे था. तो जैसे मुझे अपने रिष्टेदारों के बारे में जादा नहीं मालूम है, मैं छुटियों में अपने रिष्टेदारों के हाँ अपने कजन्स के हाँ नहीं गया, तो मुझे नहीं मालूम है कि वो लोग कौन है, रिष्टे मुझे फैमिली स्ट्रक्चर में जादा समझ मे नहीं आते हैं, मुझे लोग समझ में आते हैं, लेकिन ये ताया जी हैं, ये ताई जी हैं, फुफेरी मासी हैं, ये मेरे बिल्कुल नहीं समझ में आता है, क्योंकि मैं कभी मिला नहीं, लेकिन हमारे घर में लोग बहुत आते थे, और वो लोग होते थे, जो कला से जुड़े होते थे तो हमारे घर में एक बड़ा ही सेकुलरिजम जो है वो भी बहुत नैचरली आया क्योंकि संगीत में अगर आप अच्छा गाते हैं तो हम आपकी इज़त करते हैं हम आपको खाने पर बिलाते हैं अब आप खासाव हैं या यादव हैं या कुछ भी हैं आप अच्छा अच्छा संगीत करते हैं तो आप हमारे दोस्त हैं तो एक तो सेकुलरिजम हमारे घर में बहुत वैसा आया और सॉरी मैं थोड़ा भटक गया नहीं प्लीज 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 आप यूहीं बताते रहें यहीं प्रवाग्सा बिल्कुल इस चीज की परवाह मत करें हां नहीं सरगम गा देता था सारे गामा गा देता था और मैं ऐसी बस गाके ऐसे ख़ड़ा जाता था और वो कहते थे कि यह बहुत अच्छा गाता है यह इसको बनाओ इसको गायक बनाओ लेकिन मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि मैं सुबह से देखता रहता था फादा म्यू जलता गया फिर वो स्पोर्ट्स पे गया वो फिल्मों पे आया ऐसे पूरी जर्नी रही तो बच्चे जरा सरगम गा के सुना सारे गामा पादानी सा सानी धा पामा गारे सा यह तो चूट नहीं अविर्यास पर इस पे कुछ फिर बंदिश भी कुछ तो ममा ने पिदाजी मे है तो मैं आप अब आपका कहना यह है कि कोई काना गा कर आपको सर कम थामार को पूछ गा के आपको मैं सना देता हूँ और यह गाना मैं पहले बता दे मिए औरीजिनल गाना नहीं है यह गाना एक तरीके से एडाप्टेशन है बहुत मशहूर गाने का वो अंग्रेजी का गाना है और उसका बड़ा मशूर गाना है वो उसका नाम है के सरा सरा वोटेवर विल बी विल बी तो उसका ये हिंदी रुपांतरण है और बिल्कुल धुन रिक्दम अलग है और शब्द रिक्दम अलग है हौले पुकार के आचल को थाम के मैंने काहा थामा बता कल क्या होगा तु ये बता माने तब प्यार से गोद में दुलार के हसके काहा था सुन्जरा कल की उस जेब में किसका है क्या छिपा ये है नहीं जानना होना है जो वो होगा फिर मिला था साजन आया था सावन उस से भी पूछा ये बता कल क्या होगा तु ये बता होठों को चूम के बोला वो जूम के सुनो मेरी जान जाना कल की उस जेब में किसका है क्या छिपा ये है नहीं जानना होना है जो वो होगा चलती इस रेल में दुनिया के खेल में प्यारे फिर क्यूं रोना खुशी मिले या गम हसना तू हर दम आंसू बचा के रखना जीना तो है हीना क्या बाद बहुत शुक्रिया थैंक यू सुनने के लिए नहीं नहीं तो